Hello everyone, welcome to our new video. हम कर रहे हैं 6.4 का एच पार्ट। एच पार्ट में हमें क्या करना है, गिवन एक्सप्रेशन के फैक्टर्स बनाने हैं। तो इसमें एच पार्ट में आपको क्या एक्सप्रेशन दे रखी है, x की power four plus four x square plus four. अब मैं इसको थोड़ा सा सिंपल करके लिखती हूँ। एक्स की पावर फोर को ऐसे ही लिखते हैं हम, प्लस के फोर को आगे लिख लेते हैं, प्लस में फोर एक्स स्क्वायर को पीछे लिख लेते हैं। अब यहाँ पे देखो एक्स की पावर फोर को आप क्या लिख सकते हो, एक्स स्क्वायर की power whole whole two plus में फोर को क्या लिख सकते हो, टू का स्क्वायर प्लस में फोर एक्स स्क्वायर को देखो, आप फोर एक्स स्क्वायर को क्या लिख सकते हो, यहाँ पे एक आइडेंटिटी यूज हो रही है ए प्लस बी का होल स्क्वायर, और ये आइडेंटिटी क्या होती है, ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर प्लस में टू ए बी। अब देखो अगर हमारी जो गिवन एक्सप्रेशन है ना वो इस वाली फॉर्म में दे रखे तो हम उसको कन्वर्ट करेंगे होल की पावर में। तो देखो कर थोड़ा सा सिंप्लीफाई करके देखते हैं। ए यहाँ से अगर आप देखोगे तो ए की वैल्यू आपको क्या नजर आ रही है अपने एक्सप्रेशन में, एक्स स्क्वायर, और बी की वैल्यू क्या नजर आ रही है, टू। तो देखो x square plus a square plus b square plus two, a की जगह पे हम एक्स स्क्वायर रखेंगे और बी की जगह पे हम टू रखेंगे। अगर हम इसको सोल्व करें तो देखो x की पावर टू की पावर टू यानी x की पावर फोर हो गई, प्लस टू स्क्वायर मतलब फोर हो गया, और टू टू जब फोर एक्स स्क्वायर को करेंगे तो ऊपर वाली मतलब ये वाली टर्म इसी टर्म में हो, कन्वर्ट हो रही है। तो अब आप इसको क्या लिख सकते हो, ए प्लस बी का होल स्क्वायर मतलब एक्स स्क्वायर प्लस में टू की पावर होल टू। अब ये फर्स्ट फैक्टर क्या आ गया आपकी पावर, आपका फर्स्ट फैक्टर क्या आ गया है, जैसे देखो एक्सप्रेशन में क्या है, x की power x square plus two की होल पावर टू आई, तो हम इसको दो बार लिखेंगे। फर्स्ट फैक्टर आया एक्स स्क्वायर प्लस टू और सेकंड फैक्टर भी आपके पास क्या हो गया है, एक्स स्क्वायर प्लस टू। तो आपका factorisation कंप्लीट हो गया। अब I part करते हैं। I part में दे रखा है एक्स एक्स प्लस थ्री की का whole square plus minus eight x plus x a minus eight into x plus three plus sixteen. अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले इनको थोड़ा सा सिंपल लिख करके लिखेंगे, यानी फर्स्ट स्टेप में तो x plus three की पावर का whole square as it is plus का सिक्सटीन हम आगे लिख लेते हैं और माइनस का एट एक्स प्लस थ्री को पीछे लिख लेते हैं। अब फर्स्ट को फर्स्ट टर्म को एज इट इज़ रहने दो, यानी ये आपका नज़र आएगा ए स्क्वायर की फॉर्म में, प्लस में सिक्सटीन को आप क्या लिख सकते हो, फोर का स्क्वायर लिख सकते हो, और यहाँ पे क्या आ रहा है ये माइनस टू इंटू में ए, यहाँ पे आपकी आइडेंटिटी यूज हो रही है ए माइनस बी का होल स्क्वायर, और वो किस क्या होता है, a square plus b square minus two a b. तो अगर आप हम इस एक्सप्रेशन को देखें तो यहाँ पे हमारे पास ए की फॉर्म में क्या है, एक्स प्लस थ्री, और बी की फॉर्म में क्या है हमारे पास फोर। तो हम इसको आगे फॉर्मूले को कंटिन्यू करेंगे, a square plus b square minus two a यानी एक्स प्लस थ्री और बी मल्टीप्लाई यानी फोर। अगर आप इसको वाप, वापस कन्वर्ट करके देखो, देखो एक्स प्लस थ्री का होल स्क्वायर तो एज इट इज़ है, फोर का स्क्वायर क्या होता है सिक्सटीन, और इसको मल्टीप्लाई करते हैं हम तो ये आपके पास क्या हो जाएगा, x plus three four two जा एट, यानी ऊपर वाले टर्म आ रहे हैं, इट मीन्स ये हमारे पास ए माइनस बी का होल स्क्वायर है। तो ए आपके पास क्या आ गया, एक्स प्लस थ्री, और बी क्या है आपके पास माइनस का फोर, क्योंकि ए माइनस बी का होल स्क्वायर ये आइडेंटिटी हो गई। अभी ये हमारे पास टू टाइम्स है तो फर्स्ट फैक्टर क्या आएगा, एक्स प्लस थ्री। पहले इसको थोड़ा सा और सॉल्व करेंगे, एक्स फोर में से थ्री जाएगा तो हमारे पास क्या बचेगा, वन, यानी एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर। अब इस, इसको आप क्या कर सकते हो, दो फैक्टर की फॉर्म में लिखना है, यानी आप इसको लिख सकते हो first factor x minus one और सेकंड फैक्टर भी आपका क्या आ गया, x minus one. J part करते हैं। जे पार्ट में दे रखा है forty nine minus x plus five का होल स्क्वायर। तो सबसे पहले हमें पता है फोर्टी नाइन किसका स्क्वायर होता है, सेवन का। तो फोर्टी नाइन की जगह पे मैं लिख रही हूँ सेवन का स्क्वायर माइनस में एक्स प्लस फाइव का होल स्क्वायर। अब अगर आप ध्यान से देखोगे ना तो ये आपको किस फॉर्म में नजर आ रहा है, ए स्क्वायर माइनस का साइन, और ये पूरी टर्म आपको बी स्क्वायर के फॉर्म में नजर आ रही है। और A square minus B square का फॉर्मूला क्या होता है, ए प्लस बी और ए माइनस बी। तो यहाँ से अगर हम बात करें ए की, तो ए की ए हमारे पास क्या आया है सेवन और बी हमारे पास क्या आ गया है एक्स प्लस फाइव। तो इसका यूज़ करके, आइडेंटिटी का यूज़ करके हम इसका आगे फैक्टर बनाएंगे। तो फैक्टर में हमारे पास क्या आ गया है, ए प्लस बी। ए आपके पास क्या है सेवन प्लस बी यानी x plus five. Second factor बनाए हम, सेकंड फैक्टर में हमारे पास क्या आया है, सेकंड फैक्टर क्या होगा, इसमें मैं दो ब्रैकेट यूज़ करूंगी क्योंकि साइन चेंज होगा। ए हमारा सेवन है माइनस बी हमारे पास क्या है एक्स प्लस फाइव, तो हम इसको ब्रैकेट में रखेंगे। नेक्स्ट स्टेप में सोल्व करते हैं। फर्स्ट में देखो सेवन और फाइव को ऐड करेंगे, हमारे पास क्या आ गया ट्वेल्व प्लस एक्स, यानी फर्स्ट फैक्टर आ गया आपके पास twelve plus x. Second factor में सेवन माइनस का एक्स हो जाएगा और माइनस का ही फाइव हो जाएगा। अब फर्स्ट फैक्टर को एज इट इज रखेंगे ट्वेल्व प्लस एक्स, और सेकंड फैक्टर आपके पास क्या आ गया है सेवन में से माइनस का फाइव रिड्यूस होगा तो हमारे पास टू बचेगा माइनस एक्स। तो फर्स्ट फैक्टर आया है twelve plus x, second factor आया है टू माइनस एक्स। अब, अब के पार्ट करते हैं। के पार्ट में हमें क्या दे रखा है, नाइन एक्स स्क्वायर माइनस का ट्वेंटी फोर एक्स प्लस का ट्वेल्व। सबसे पहले, अ, एक्स स्क्वायर में कोफिशिएंट आपको नाइन नज़र आ रहा है, एक्स में एक्स के साथ में ट्वेंटी फोर है और कांस्टेंट टर्म ट्वेल्व है। तो इन सभी में से हमारे पास थ्री कॉमन आ गया है। थ्री को बाहर निकालेंगे, अंदर क्या बचेगा, नाइन को थ्री से डिवाइड करेंगे थ्री, तो यानी हमारे पास बच गया three x square minus twenty four को थ्री से डिवाइड करेंगे एट एक्स प्लस में ट्वेल्व को थ्री से डिवाइड करेंगे फोर। तो अब आपको क्या करना है, अब हमें क्या करना है, देखो, अ, नेक्स्ट स्टेप में three as it is bracket लगाएंगे हम। सबसे पहले फोर को जो कांस्टेंट टर्म होती है उसको स्क्वायर वाली टर्म से मल्टीप्लाई करेंगे। फोर को जब हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं थ्री एक्स स्क्वायर से, तो हमारे पास क्या आ रहा है ट्वेंटी ट्वेल्व एक्स स्क्वायर आ रहा है। अब ट्वेल्व एक्स स्क्वायर के हमें दो ऐसे फैक्टर्स ढूंढने हैं जिनकी मल्टीप्लाई करें तो हमारे पास ट्वेल्व एक्स स्क्वायर आए और जिसको प्लस या माइनस करें तो माइनस का एट एक्स आए। तो सिक्स एक्स और टू एक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व होता है तो माइनस का सिक्स ले रही हूँ और माइनस का ही टू एक्स ले रही हूँ। अगर इन दोनों की मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेल्व एक्स स्क्वायर आएगा और अगर इन दोनों को प्लस करके देखेंगे तो हमारे पास माइनस एट एक्स आएगा। इट मीन्स हमारे फैक्टर ठीक है। अब हम थ्री एक्स स्क्वायर, इसको स्प्लिटिंग मेथड बोलते हैं। माइनस एट एक्स की जगह पे हम क्या रखेंगे, माइनस का सिक्स एक्स माइनस का टू एक्स और प्लस का फोर। अब हमें क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप में थ्री बाहर कॉमन एज इट इज़ रहेगा। अब हमारे पास फोर टर्म्स है, इसमें से दो दो टर्म्स का हम एक पेयर बना लेंगे। फर्स्ट टू टर्म्स में से हमारे पास थ्री एक्स कॉमन आएगा तो अंदर क्या बचेगा, एक्स माइनस सिक्स को थ्री से डिवाइड करेंगे तो टू बचेगा। अगले पेयर में से हम मैं माइनस का टू बाहर निकाल रही हूँ। अब माइनस का टू बाहर निकाला तो अंदर हमारे पास क्या बच गया, टू एक्स में से टू बाहर आ गया तो एक्स बच गया, कॉमन निकाला है मतलब, और प्लस माइनस माइनस हो गया, फोर को टू से डिवाइड करेंगे टू बच गया। अब यहाँ पे हमारे पास दो ब्रैकेट सेम आ रही है, इट मीन्स हमारा factorisation ठीक है। तो अब फैक्टर में हमारे पास थ्री पहले से ही कॉमन था, अब जो हमारे पास ब्रैकेट दो बार आई है उसको हम एक बार लिखेंगे, यानी एक्स माइनस टू ये फैक्टर बन गया। और नेक्स्ट फैक्टर हमारे पास क्या आ जाएगा, जो हमने कॉमन निकाला था, यानी थ्री एक्स माइनस टू। तो आपका आंसर क्या आया, three into x minus two and three x minus two. Last part है इस एक्सरसाइज का, एल पार्ट करते हैं। एक्स एल पार्ट में क्या दे रखा है, four x square plus twelve x y plus में नाइन वाई स्क्वायर माइनस का एट एक्स माइनस का ट्वेल्व वाई। तो अब पहले जो ये फर्स्ट थ्री टर्म्स है इनको लेके चलते हैं सबसे पहले। तो आप इसको पहले तो थोड़ा सिंपल करो, फोर एक्स स्क्वायर रीअरेंज करते हैं, प्लस में नाइन वाई स्क्वायर को मैं आगे लिख रही हूँ, प्लस में ट्वेल्व एक्स वाई को पीछे लिख रही हूँ, और लास्ट की दो टर्म्स एज इट इज़. अब यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये आपके पास ए प्लस बी का होल स्क्वायर बन रहा है इन थ्री टर्म्स का, first second and three terms का। फोर एक्स स्क्वायर को आप क्या लिख सकते हो, टू एक्स का whole square plus nine y square को क्या लिख सकते हो आप, थ्री वाई का होल स्क्वायर, यानी a square plus b square plus two a की जगह पे आप टू एक्स रखोगे, बी की जगह पे आप थ्री वाई रखोगे। माइनस इन दोनों टर्म्स में से देखो आपके पास क्या कॉमन आ रहा है, eight x minus twelve y, coefficient में से देखें तो हमारे पास फोर कॉमन आ रहा है। तो अब हम क्या लिख सकते हैं, फोर कॉमन निकालने के बाद हमारे पास क्या बच गया, x minus minus plus four three जा ट्वेल्व थ्री वाई, ब्रैकेट क्लोज। अब फर्स्ट थ्री टर्म से हमारे पास फॉर्मूला निकल के आ गया, हमने यहाँ पे ए प्लस बी का होल स्क्वायर की आइडेंटिटी लगाई है, तो यानी ए आपके पास क्या आया है टू एक्स प्लस बी आपके पास क्या है थ्री वाई, इसका क्या हो गया होल स्क्वायर। इसमें हमने कॉमन निकालने में थोड़ा सा यहाँ पे हमारे पास क्या आएगा, फोर को एट को जो फोर से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास टू एक्स आएगा, two x plus three y. अब First first three terms का हमारा आइडेंटिटी बन चुकी है two x plus three y का whole square minus four as it is और टू एक्स प्लस में थ्री वाई। अब अगर आप इन दो टर्म्स को माइनस से पहले वाले इन दोनों टर्म्स को देखोगे तो आपके पास क्या कॉमन आ रहा है, दोनों ही टर्म्स में से two x plus three y and two x plus three y. तो हम क्या कर, क्या करेंगे, two x plus three y को कॉमन निकाल लेंगे। कॉमन निकालने टू एक्स फर्स्ट टर्म में two x plus three y का होल स्क्वायर था, एक two x plus three y term बाहर आई है तो एक हमारे पास एज इट इज बच गई टू एक्स प्लस में थ्री वाई और माइनस का फोर, क्योंकि अगली जो टर्म है two x plus three y वो आपने बाहर निकाली है, तो यानी फर्स्ट फैक्टर आपके पास क्या आया है two x plus three y और सेकंड फैक्टर क्या आ गया आपके पास two x plus three y minus four.